नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है कृष्ण, आप देख रहे हैं medical guruji यूट्यूब चैनल को। आज हम बात करेंगे cabernol 0.5 mg tablet के बारे में। ये टैबलेट उन माता बहनों के लिए जो प्रेगनेंसी के दौरान या फिर प्रेगनेंसी के बाद किसी कारणवश उनका बच्चा एक्सपायर हो गया हो, इस वजह से उनके जो दूध है वो छाती में बहुत ज़्यादा रह रहा हो, दूध को कम करना चाहती है, छाती में दर्द रहता है, छाती में जोर रहता है, छाती में सूजन रहता है, और जिसे हम इंग्लिश में लैक्टेशन सप्रेसेंट कहते हैं। जब महिला प्रेग्नेंट होती है, फिर प्रेगनेंसी के बाद जब बच्चों को दूध पिलाती हैं तो उस समय जो हमारी जो प्रोलैक्टिन है का सिक्रीशन बहुत ज़्यादा होता है और बहुत ज़्यादा हो जाने पर उसमें दूध की मात्रा बहुत ही ज़्यादा हो जाती है। और ऐसा होता है कि या फिर बच्चा लंबे समय तक दूध नहीं पी रहा हो किसी कारणवश, तो दोनों कंडीशन में महिला के जो स्तन होते हैं, जो ब्रेस्ट फीडिंग मदर होती है, उनके में दूध ज़्यादा जमा हो जाता है, जिससे कि स्तनों में दर्द होना चालू हो जाता है और सूजन आनी चालू हो जाती है। छाती में दर्द रहता है, जोर रहता है, माता बहनें बीमार हो जाती हैं, दूध का जो सक्रीशन है वो बहुत ज़्यादा होने लगता है। तब इस कंडीशन में इस टैबलेट का इस्तेमाल किया जाता है। और जानेंगे हम आगे कि महिलाओं में और आदमियों में किस प्रकार से टैबलेट दी जाती है। तो वीडियो को अंत देखना ना भूलें ताकि आप इस cabernol 0.5 mg के बारे में, टैबलेट के बारे में अधिक से अधिक जानकारी ले पाएं और इसका अधिक से अधिक लाभ उठा पाए। जो भी हमारे चैनल medical guruji पर नए सब्सक्राइबर्स आए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि आगे आने वाली सभी मेडिकेशन वीडियो की जानकारी आपको सबसे पहले मिलती रहे। सबसे पहले बात करते हैं cabernol 0.5 mg tablet की कंपनी के बारे में। इसे किस कंपनी ने बनाया है? इसे नॉल फार्मास्यूटिकल कंपनी ने बनाया है। अब बात करते हैं कंपनी ने इसके अंदर क्या क्या चीजें डाली हुई हैं और किन सॉल्ट से मिलकर बना होता है। कंपनी ने इसके अंदर cabergoline 0.5 mg मिलाई हुई है। मार्केट के अंदर आपको 0.25 mg और 0.5 mg दो सॉल्ट देखने को मिलेंगे। अलग अलग कंपनी अलग अलग नाम से देखने को मिलेगी। इसे cabernol 0.5 के नाम से है, आपको ये cabgolin 0.5 के नाम से भी देखने को मिलेंगी। तो अलग अलग कंपनी के अलग नाम से देखने को मिलेगी। जो सेम सॉल्ट देखने को मिलेगा वो cabergoline देखने को मिलेगा 0.25 और 0.5 में। अब बात करते हैं कि ये सॉल्ट हमारा किस प्रकार से कार्य करता है, किस प्रकार से। जैसे कि मैंने आपको बताया था ये 0.5 mg tablet जो होती है हमारी डोपामाइन एगोनिस्ट होती है। इसका इस्तेमाल प्रोलैक्टिन के उच्च स्तर के इलाज में किया जाता है। ये क्या काम करती है कि ये हेल्प करती है जो हमारी ब्रेस्ट फीडिंग मदर होती हैं, जो कहते हैं दूध पिलाती हैं बच्चों को, उनके दूध के प्रोडक्शन को कम करने में ये कार्य करती है। किस प्रकार से? जैसे कि बच्चा अगर जिंदा है, किसी कारणवश उसको दूध छुड़ा दिया गया है, लेकिन फिर भी जो दूध है छाती में ज्यादा उतर रहा है, छाती में दर्द रहा है, फिर किसी कारण से बच्चा एबॉर्शन हो गया, फिर किसी कारण से मिसकैरेज हो गया, तो दूध अपना उतरने लगता है। कई बार क्या है कि अपने आप भी दूध उतरने लगता है, छाती में जोर बढ़ जाता है, तो उन कंडीशन में भी इस टैबलेट का इस्तेमाल किया जाता है दूध को कम करने के लिए। अब जान लेते हैं कि ये जो टैबलेट है किस प्रकार से काम करती है। ये treatment of high level of prolactin. Prolactin एक हार्मोन है जो स्तनों की वृद्धि और विकास में मदद करता है, महिलाओं में दूध बनने में भी मदद करता है। जो हमारी ये टैबलेट होती है cabernol यानी cabergoline 0.5, ये हमारी क्या काम करती है, ये स्टॉप कर देती है ब्रेस्ट milk सिक्रीशन को फीमेल्स के अंदर, यानी कि जो दूध को ये कम कर देती है।
चूची के अंदर जो दूध होता है दूध को कम करने का काम करती है। वो किसी भी कारण से हो सकता है, या तो बच्चा भी जीवित है किसी कारण से दूध नहीं पी पा रहा है, फिर किसी प्रकार का मिसकैरेज हो गया, किसी प्रकार का अबॉर्शन हो गया। ये मस्तिष्क के एक रासायनिक डोपामीन पर काम करता है जो इन प्रोलैक्टिन का हाई लेवल के लिए जिम्मेदार है और दूध के सिक्रीशन को ये रोकता है। अब जान लेते हैं कि किन किन और चीजों में ये इस्तेमाल की जाती है, जैसे कि लैक्टेशन सप्रेसेंट के रूप में इस्तेमाल की जाती है, हाइपर प्रोलैक्टेमिया में इस्तेमाल की जाती है, इनफर्टिलिटी में इस्तेमाल की जाती है, पीरियड्स अगर इरेगुलर हो तो भी दी जाती है, यूट्रिन फिब्रोसिस हो जाए, यानी कि एक यूरिन यूट्रिन में किसी प्रकार की वो हो जाए, गांठ हो जाए, वो कैंसर की गांठ नहीं रहती, अलग तरह की गांठ रहती है, लेकिन फिर भी उससे दिक्कत तो होती है। अब जान लेते हैं विस्तार से, जैसे कि लैक्टेशन सप्रेसेंट, जब महिलाएं प्रेग्नेंट होती हैं, फिर प्रेगनेंसी के बाद जब बच्चों को दूध पिलाती हैं तो उस समय क्या होता है, जो हमारा प्रोलैक्टिन होता है उसका सिक्रीशन बहुत ज्यादा होता है। बहुत ज्यादा होने के कारण उसमें जो चूची होती है, स्तन होती है, उसमें दूध की मात्रा बहुत ज्यादा हो जाती है। ऐसा करने से क्या होता है कि महिलाओं के स्तनों में जो दूध जमा हो जाता है, दूध जमा होने के बाद क्या होता है, छाती में दर्द होना चालू हो जाता है, सूजन होनी चालू हो जाती है और दूध का सिक्रीशन होने से बहुत सारी समस्याएं पैदा होनी चालू हो जाती है। इसे कहते हैं लैक्टेशन सप्रेसेंट। अब दूसरा हमारे बताया था मैं आपको हाइपर प्रोलैक्टेमिया। हाइपर प्रोलैक्टेमिया में क्या होता है, इस कंडीशन में हमारे जो जो हमारी माता बहनें होती हैं उनके ब्लड में जो प्रोलैक्टिन का जो प्रोडक्शन है वो बढ़ जाता है, जिस कारण से कई सारी समस्याएं होती हैं। उसमें से एक हमने जो बात की थी उसकी दूध वाली बात की थी, जो वो वाली थी, महिला दूध का जो प्रोडक्शन एक्स्ट्रा हो जाता है, तो इसके अलावा इनफर्टिलिटी, बांझपन की शिकायत भी हो सकती है। जब क्या कहते हैं प्रोलैक्टिन का जो सिक्रीशन ज्यादा हो जाता है तो उसमें क्या कि इनफर्टिलिटी की समस्या, बांझपन की समस्या आनी चालू हो जाती है। जब महिलाओं में प्रोलैक्टिन का लेवल बढ़ने से इनफर्टिलिटी होती है, उस स्थिति में जो हमारी ये cabergoline point five M G tablet है उसे दिया जाता है बांझपन, बांझपन से मुक्ति पाने के लिए। कई बार हैवी ब्लीडिंग पीरियड्स आते हैं और कई बार नहीं आते हैं टाइम से, और कई बार क्या होता है कि हाइपो मेनिलिज्म होता था, महिलाओं में क्या हार्मोन्स का स्तर कम हो जाता है, तो उन उसमें भी ये समस्या आती है, तो कि प्रोलैक्टिन का इस्तेमाल एक्सेस होने के कारण होती है, तब इस टैबलेट का इस्तेमाल डॉक्टर करते हैं, तब इस टैबलेट को दी जाती है। अब बात कर लेते हैं कि हम लड़कों में क्यों की जाती है, पुष्पों में किस प्रकार से इस्तेमाल की जाती है। जैसे कि मैंने आपको बताया था कि उनमें बहुत तरह की जो दिक्कत आती है, सबसे ज्यादा दिक्कत आती है मेन इनफर्टिलिटी के। पुष्पों के अंदर जो हार्मोन्स हैं सेक्सुअल डिसफंक्शन से होने चालू हो जाते हैं, जो सेक्स करने की उनकी कामुकता क्षमता होती है, उनका मन जो होता है वो सही तरह से नहीं कर पाता, उनके अंदर समस्या आनी चालू हो जाती है। बहुत लंबे समय तक पेशेंट को सेक्सुअल डिसफंक्शन की समस्या आने लगती है। तो इन कंडीशन या फिर किसी मरीज को पार्किंसन डिजीज रहती हो, एक्रोमेली रहती हो, या फिर अदर तरह के किसी प्रकार की उनमें दिक्कत होगी तो भी डॉक्टर इसे प्रिस्क्राइब करते हैं। अब बात कर लेते हैं इसकी डोज के बारे में, फिर बात करते हैं साइड इफेक्ट के बारे में। ये ये सप्ताह में एक बार लेने की सलाह दी जाती है पॉइंट टू फाइव एम जी, अधिकतम ये आपके सप्ताह में दो बार दी जाती है, और पॉइंट जो हमारे दो बार से ज्यादा आप बिल्कुल ना लें क्योंकि साइड इफेक्ट आपको देखने को मिल सकते हैं। अब बात करते हैं कि ये इसके साइड इफेक्ट क्या-क्या हो सकते हैं, क्या-क्या साइड इफेक्ट इसके होते हैं। जैसे कि मैंने आपको बताया था, इस टैबलेट को लेने के बाद आपको अगर किसी प्रकार की घबराहट दिखाई देती है, किसी प्रकार की nausea, vomiting, dry mouth, constipation, abdominal pain, डिस्पेसिया, वर्टिगो, इंसोमिना या फिर हम किसी प्रकार के हेलुसिनेशन होते हैं तो तुरंत अपने डॉक्टर से कंसल्ट जरूर करें। हमारा चैनल किसी प्रकार से सेल्फ मेडिकेशन यानी खुद से दवाई लेने की सलाह बिल्कुल नहीं देता है, सिर्फ आपकी नॉलेज पर्पज के लिए वीडियो बनाए जाते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, कमेंट और शेयर करना ना भूलें। साथ साथ में बताएं वीडियो कौन सा पार्ट आपको अच्छा लगा। अब बात कर लेते हैं इसके एमआरपी के बारे में। मार्केट में आपको 0.25 mg देखने को मिलेगी डेढ़ सौ रुपए से लेके और दो सौ बीस रुपए तक की देखने को मिलेगी, अलग अलग कंपनियों के अलग नाम से। और जो पॉइंट फाइव वाली देखने को मिलेगी वो तीन सौ रुपए से लेके और साढ़े चार सौ रुपए तक की देखने को मिलेगी और पाँच सौ, साढ़े पाँच सौ भी हो सकती है, अलग कंपनी का अलग अलग रेट होते हैं। आप जान लेते हैं इसके एक्सपायरी के बारे में। इसमें दो साल की एक्सपायरी देखने को मिलती है। स्टोरेज की बात की जाए तो तीस डिग्री से कम टेम्परेचर पर इसे स्टोर करके रखना होता है। अगर आप इस cabergoline 0.5 mg के बारे में कुछ और भी अधिक जानना चाहते हैं तो अभी कमेंट बॉक्स में कमेंट करना हमें ना भूलें। फिर भी मैं बता रहा हूं कि कोई मेडिसिन लेने से पहले एक बार अपने डॉक्टर से कंसल्ट जरूर करें। क्या पता आपको इस cabergoline से किसी प्रकार की एलर्जी हो, किसी प्रकार की रिएक्शन हो, तो एक बार अपने डॉक्टर से जरूर कंसल्ट करें। बिना डॉक्टर के परमिशन के कोई मेडिसिन खुद से ना ले। अब बात करते हैं आप इसे कहाँ से मंगा सकते हैं। आप इसे इजीली किसी मेडिकल शॉप, रिटेल शॉप, यहाँ तक कि ऑनलाइन वन एम जी से मंगा सकते हैं डॉक्टर के पर्चे के साथ, क्योंकि शेड्यूल एच की ड्रग होती है। अब मैंने बता दिया किन किन चीजों में इस्तेमाल की जाती है। जैसे मैंने आपको बताया था कि जब प्रोलैक्टिन का जो उच्च स्तर हो जाता है तो उसमें क्या होता है कि ये हमारी हेल्प करती है, जो माता बहनें होती हैं इनकी दूध को सुखाने में मदद करती है। दूध जब ज्यादा छाती में जब ज्यादा हो जाता है, दर्द ज्यादा होने लगता है, तो उसको सुखाने में हेल्प करती है। देखते रहिए हमारे चैनल medical guruji को और लाइक सब्सक्राइब शेयर करना।